1.3 अरब की आबादी वाला देश भारत, अनुवांशिक दृष्टि से यहाँ की जनसंख्या बहुत ही विषम जन समुदायों से मिलकर बनी है। देश में हीमोग्लोबिन से संबंधित अनुवांशिक विकार जैसे beta thalassemia, sickle cell anaemia एवं हीमोग्लोबिन ई तथा इनके कारक जीनों का सह स्थानांतरण एक मुख्य स्वास्थ्य समस्या है। वर्तमान में इन रोगों के सटीक निदान एवं आजीवन प्रबंधन हेतु राष्ट्रीय स्तर पर प्रयास की आवश्यकता है। मध्य भारत के Vidarbha क्षेत्र में हीमोग्लोबिन संबंधित विकार मुख्यतः सिकल सेल अनीमिया एक मुख्य स्वास्थ्य समस्या है। इस क्षेत्र में रहने वाले विशाल आदिवासी समूह तथा अन्य सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग के लोगों में सिकल सेल जीन की आवृत्ति 25 से 30% है। समस्या की भयावहता को देखते हुए भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ICMR नई दिल्ली ने अपने अधीनस्थ संस्थान राष्ट्रीय प्रतिरक्षा रुधिर विज्ञान संस्थान NIIH Mumbai की देखरेख में चंद्रपुर में Centre for Research, Management and Control of Hemoglobinopathies नामक केंद्र की स्थापना की योजना बनाई है, ताकि स्थानीय आबादी को इसका लाभ मिल सके। प्रस्तावित केंद्र का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा आभासी वर्चुअल रूप से फरवरी 2019 को किया जा चुका है। यह केंद्र दिसंबर 2015 से ICMR NIIH Mumbai के सैटेलाइट सेंटर के रूप में कार्य कर रहा है। सेंटर के प्रतिबद्ध वैज्ञानिकों एवं कर्मचारियों का एक समूह इसका बेहतरीन संचालन कर रहा है। Hemoglobinopathies की सामुदायिक जांच, जागरूकता एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम। प्रसव के पश्चात की जाने वाली जांच में कई ऐसे दंपतियों की पहचान की गई है जो इस बीमारी के वाहक की श्रेणी में आते हैं तथा उन्हें प्रसव पूर्व हीमोग्लोबिनोपैथीज की जांच उपलब्ध कराई गई। नवजात बच्चों की जांच से sickle cell disease से ग्रसित बच्चों के शीघ्र निदान में मदद मिली और इसके साथ ही समेकित देखभाल और देखरेख के चलते इन बच्चों का जीवन स्तर बेहतर हुआ। Hemoglobinopathies के महत्वपूर्ण मुद्दों पर काम करने के लिए कई अनुसंधान परियोजनाएं शुरू की गईं। अनुसंधान एवं प्रशिक्षण हेतु इस केंद्र पर अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध होंगी। Hemoglobinopathies के संबंध में क्षेत्रीय स्वास्थ्य अनुसंधान की आवश्यकता को पूरा किया जाएगा। DNA banking और प्रोटियोमिक्स सुविधाओं की स्थापना करना। यह संस्थान राज्य एवं केंद्र सरकार के साथ मिलकर विभिन्न अनुसंधान कार्यक्रमों के माध्यम से मानव संसाधन, शिक्षण, प्रशिक्षण एवं अनुसंधान गतिविधियों के विकास हेतु कार्यरत है। इन स्वास्थ्य कार्यक्रमों के माध्यम से स्थानीय एवं क्षेत्रीय लोग लाभान्वित होंगे।